हेलो बच्चों, let's read the question. The question is the stress strain curves for brass, steel and rubber are shown in figure. The lines A, B and C are for. तो ये तीनों लाइन जो है वो किस किस के लिए होंगी हमें बताना है, और हमें जो ग्राफ दे रखा है वो स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में दे रखा है। ठीक है, तो अब देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमारा जो की कॉन्सेप्ट रहेगा, एक तो आपको पता होना चाहिए हुक्स लॉ। ठीक है, हुक्स लॉ हमें क्या बोलता है कि इलास्टिक रीजन में, इलास्टिक रीजन में जो स्ट्रेस होता है वो स्ट्रेन के क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है। और जब हम ये प्रोपोर्शनल का साइन हटाते हैं तो क्या आता है, मॉडुलस आता है। ठीक है, तो यंग मॉडुलस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर यंग मॉडुलस की जो वैल्यू आ जाएगी वाई, वो हमारे पास कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। ठीक है, ये मेरे पास क्या आ जाएगा, यंग मॉडुलस हो जाएगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। यंग मॉडुलस जो होता है वो इलास्टिसिटी को बताता है, जिसके लिए वाई की वैल्यू ज्यादा होगी, ठीक है, उस वो जो होगा वो मोर इलास्टिक होगा। अगर इसकी वैल्यू जो है वो ज्यादा है तो हमारा वो मोर इलास्टिक होगा, और वाई मेरा अगर कम होगा तो वो हमारा क्या होगा, लेस इलास्टिक होगा। तो अब ये देखिए जो इस, अ, वाई जो होगा स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में ग्राफ दे रखा है, इसका मतलब इसका जो स्लोप होगा, इस ग्राफ का स्लोप वो मुझे क्या देगा, वाई देगा। स्ट्रेस और स्ट्रेन का ग्राफ का जो स्लोप होगा वो मुझे वाई देगा, और स्लोप क्या होता है मेरा, टेंजेंट होता है, तो मतलब टेन थीटा जो होगा उससे मुझे मिल जाएगा वाई की वैल्यू। तो अब देखिए टेन थीटा की वैल्यू जो है वो किसके लिए कितनी आ रही है, स्लो, स्लो, बेस के साथ जो बनाता है एंगल, तो ए के लिए तो बन जाएगा ये, जिसको हमने दे दिया थीटा ए। अगर बी के लिए हम देखें तो देखिए बी के लिए ये बन रहा है, इतना एंगल बन रहा है थीटा बी, और सी के लिए देखें सी के लिए इतना बन रहा है। तो देखिए थीटा जो है मेरा, अगर थीटा का मैं रेशियो लिखूं तो थीटा ए मेरा बड़ा है, फिर मेरा थीटा बी है और फिर मेरा थीटा सी है। तो अगर थीटाज में रेशियो ये है तो मेरा जो टेन थीटा ए होगा वो ज़्यादा होगा, फिर मेरा टेन थीटा बी होगा और फिर टेन थीटा सी होगा। और इसी से मुझे क्या मिल रहा है, स्लोप से ही यंग मॉडुलस मिल रहा है। तो मेरा वाई फॉर ए जो होगा वो ज़्यादा होगा, वाई फॉर बी होगा, फिर वाई फॉर सी होगा। मतलब ए वाला जो भी है उसकी इलास्टिसिटी सबसे ज़्यादा होगी, फिर बी की इलास्टिसिटी होगी, फिर सी की इलास्टिसिटी होगी। तो देखिए steel, brass और rubber में से सबसे ज़्यादा जो इलास्टिसिटी जो होती है वो steel की होती है। ठीक है, इसका मतलब ए वाला तो मेरा steel है, उसके बाद फिर brass की होती है, तो मतलब बी वाला जो है मेरा वो क्या है, brass है। और लास्ट में हमारी rubber आती है, तो rubber जो हो जाएगा वो मेरा सी वाला हो जाएगा। ठीक है, तो ए वाला जो मेरा है वो क्या है, steel है, बी वाला brass है और सी वाला rubber है। मतलब सी ऑप्शन जो हो जाएगा मेरा करेक्ट हो जाएगा। ये ए steel है, बी brass है और सी क्या है, rubber है। I hope you understood well. All the best.